नमस्कार, स्वागत है cg jobs news पर। दोस्तों, शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं और विशेष आदिवासी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए 17 अगस्त 2019 के लिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन आज से चालू हो गए हैं, जिसकी जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं। तो सभी शासकीय औद्योगिक संस्थाओं में यहाँ पर इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग यानी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल व्यवसायों में विभिन्न ट्रेड में प्रवेश के लिए यहाँ पर 17 अगस्त 2019 के लिए ऑनलाइन आवेदन आज से चालू हो गए हैं। छत्तीसगढ़ शासन द्वारा स्थापित सभी शासकीय आईटीआई में संचालित एनसीवीटी और एससीवीटी के पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए इच्छुक अभ्यर्थी अपने स्वयं के माध्यम से या फिर किसी भी नज़दीकी चॉइस सेंटर के माध्यम से या फिर अपने आसपास के नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं C G I T I dot C G state dot G O V dot in के माध्यम से। हैं तो ऑनलाइन आवेदन आज से तीन छः दो हज़ार उन्नीस यानी तीन जून दो हज़ार उन्नीस से अगले सत्रह जून दो हज़ार उन्नीस तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रहे यहाँ पर सत्रह जून दो हज़ार उन्नीस अंतिम है ऑनलाइन आवेदन करने का, यानी तो चिप्स के द्वारा यहाँ पर जो है मेरिट लिस्ट का निर्माण किया जाएगा अठारह से बीस जून के बीच में, और पहला जो सूची होगा वो डिस्प्ले हो जाएगा वेबसाइट पर इक्कीस जून दो हज़ार उन्नीस को, और दो जुलाई दो हज़ार उन्नीस से पाँच जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक यहाँ पर दूसरा लिस्ट जारी हो जाएगा। ग्यारह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर तीसरा लिस्ट जारी हो जाएगा और अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर चौथा लिस्ट जारी हो जाएगा। जिनका भी चयन इन कॉलेजों में होगा उनको प्रवेश के लिए निर्धारित समय दिया जाएगा। उन्हीं निर्धारित समय के भीतर में उनको एडमिशन लेना जरूरी होगा, अन्यथा उनका जो प्रवेश है वो निरस्त कर दिया जाएगा। आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, यहाँ पर website C G I T I dot C G state dot G O V dot in में जाकर के ऑनलाइन एप्लीकेशन दो हज़ार उन्नीस में जाना है और अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करना है। आप राज्य शासन के अंतर्गत किसी भी शासकीय आई टी आई में आवेदन कर सकते हैं। आवेदक को छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना जरूरी है। आवेदक के पास अधिकतम दस संस्थाओं में या फिर दस व्यवसायों को छांटने का विकल्प यहाँ पर होगा। आप अगर एक बार रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको यहाँ पर अधिकतम दस व्यवसायों में या फिर दस संस्थाओं को यहाँ पर छांटने के विकल्प हम भर सकते हैं। तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर आप C G I T I C G state dot G O V dot in का लिंक भी प्राप्त हो जाएगा, जहाँ से आप सीधा क्लिक करके विभाग की वेबसाइट पर पहुँच सकते हैं। और साथ ही साथ में ये विवरणिका जो हम आपको बता रहे हैं वो विवरणिका भी यहाँ से सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। विवरणिका डाउनलोड करने का भी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सत्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस में अगर आप किसी भी शासकीय आईटीआई में प्रवेश लेना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन आवेदन करना जरूरी है। अगर आप ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको अनुसूचित जाति और जनजाति के आवेदकों को रजिस्ट्रेशन शुल्क चालीस रुपये देना होगा और साथ ही साथ में पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग के आवेदकों को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन शुल्क पचास रुपये देना होगा। आप चाहें तो स्वयं के माध्यम से कर सकते हैं या फिर कंप्यूटर सेंटर या फिर चॉइस सेंटर के माध्यम से आप फॉर्म भरा सकते हैं।
अगर आप स्वयं से ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं और ऑनलाइन फॉर्म भरने में अगर आपको कोई परेशानी या कोई दिक्कत हो रही है तो ज़रूर हमें कमेंट कीजिए। कमेंट पर्याप्त मात्रा में मिलने पर हम ऑनलाइन आवेदन अपने मोबाइल से आप कैसे भर सकते हैं इसका एक छोटा सा वीडियो बनाकर आप सभी को ज़रूर उपलब्ध कराएंगे, जिससे आपको ऑनलाइन आवेदन करने में सुविधा हो। तो अगर आपको चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें ये वीडियो आपके लिए जल्दी से जल्द ला सकें। राज्य में वर्तमान में शासकीय आईटीआई में संचालित एनसीवीटी और एससीवीटी के अंतर्गत विभिन्न व्यवसायों की सूची यहाँ पर है, जिसमें आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग व्यवसाय यानी कि टेक्निकल व्यवसाय, टेक्निकल ट्रेड यहाँ पर दिए हुए हैं और एक तरफ नॉन इंजीनियरिंग व्यवसाय यानी कि नॉन टेक्निकल ट्रेड यहाँ पर दिए हुए हैं, जिसमें द्विवर्षीय पाठ्यक्रम भी है और एक वर्षीय पाठ्यक्रम है इंजीनियरिंग ट्रेड में, और यहाँ पर नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड में एक वर्षीय पाठ्यक्रम है, जिसके अंतर्गत आप देख सकते हैं विभिन्न पाठ्यक्रम यहाँ पर हैं, जिसकी जानकारी आगे हम आपको विस्तृत रूप से देने वाले हैं। वर्तमान में संचालित व्यवसायों एवं प्रवेश हेतु निर्धारित शैक्षणिक अर्हता एवं प्रशिक्षण अवधि की जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें आप देख लीजिए तकनीकी व्यवसाय जितने भी यहाँ पर इंजीनियरिंग ट्रेड के अंतर्गत में आते हैं, तकनीकी व्यवसाय के अंतर्गत में, वो यहाँ पर देख सकते हैं। आर्किटेक्चरल ड्रफ्ट्समैन और draughtsman civil, draughtsman mechanical, electrician, fitter, information communication technology system maintenance, उसके बाद information technology, instrument mechanic, machinist, machinist grinder, machine mechanic motor vehicle, mechanic computer hardware, technician mechatronics, उसके बाद है टर्नर। तो यहाँ गणित और विज्ञान विषय के साथ में आपको यहाँ पर दसवीं पास होना जरूरी है इन व्यवसायों के लिए। और इन व्यवसायों की जो अवधि है वो दो साल की है, दो साल। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, फिर पेंटर जनरल, उसके बाद सर्वेयर, फिर wireman, mechanic refrigeration and air conditioner, इनके लिए आपको न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी होता है और ये भी दो साल के लिए हैं। उसके बाद है इंटीरियर डेकोरेशन एंड डिजाइनिंग, फिर mechanic diesel, mechanic tractor, mechanic auto electrical and electronics, उसके बाद है welder G M A W and G T A W, और उसके बाद है वेल्डर वेल्डिंग एंड इंस्पेक्शन, उसके बाद है सीट मेटल वर्कर, फिर सोलर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल। इनके लिए भी आपको न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी है साइंस और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ में, और ये पाठ्यक्रम एक साल के हैं। उसके बाद है carpenter, foundry man and technician, उसके बाद है mason building constructor, plumber, rice mill operator, welder, welder fabrication and fitting, welder pipe. इनके लिए भी आपको न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास रखी गई है। ये वन ईयर के पाठ्यक्रम है। अब हम देखते हैं गैर तकनीकी व्यवसाय यानी कि नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड यहाँ पर हैं, जिनकी अवधि एक एक साल की है, एक साल का पाठ्यक्रम है सभी। इसमें सबसे ऊपर में है computer hardware and network maintenance, उसके बाद आईओटी टेक्नीशियन स्मार्ट एग्रीकल्चर, उसके बाद है आईओटी टेक्नीशियन स्मार्ट हार्टिकल्चर। इनके लिए आपको शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी है और आपका विज्ञान और गणित होना ज़रूरी है दसवीं में, और ये पाठ्यक्रम की अवधि है एक साल की।
उसके बाद अगला है computer operator and programming assistant, जिसे हम कोपा के नाम से भी जानते हैं। और उसके बाद में है ड्रेस मेकिंग, उसके बाद है fashion designing technology, hospital housekeeping, secretarial practice English, sewing technology, physiotherapist technician, multimedia animation and special effect. न्यूनतम शैक्षिक योग्यता यहाँ पर दसवीं पास है इनके लिए भी और एक साल के पाठ्यक्रम है। स्टेनोग्राफर, सेक्रेटरियल असिस्टेंट की यहाँ पर हिंदी के लिए हैं, जिसके लिए भी आपको न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी है। आपका दसवीं में हिंदी आपका कंपलसरी सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। ये भी पाठ्यक्रम एक साल के लिए है। स्टेनोग्राफर, सेक्रेटरियल असिस्टेंट इंग्लिश के लिए यहाँ पर आपको दसवीं पास होना ज़रूरी है। इसके लिए आपके दसवीं में इंग्लिश सब्जेक्ट होना कंपलसरी है। ये भी पाठ्यक्रम एक साल के लिए है। ड्राइवर कम मैकेनिक, इसके लिए आपको न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी है और आयु सीमा भी यहाँ पर निर्धारित कर दी गई है। इसके लिए अठारह ईयर्स होना ज़रूरी है, आपको अठारह साल होना ज़रूरी है। और इसकी अवधि जो है सिक्स मंथ की है, छः महीने की है। उसके बाद है smartphone technician cum app tester. ये पाठ्यक्रम कुछ नया नया लग रहा है, smartphone technician cum app tester. इसके लिए आपको न्यूनतम दसवीं पास होना ज़रूरी है और ये पाठ्यक्रम भी छः महीने का है। राज्य के शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में सत्र 2019 में प्रारंभ होने वाले सत्र के लिए यहाँ पर व्यवसायवार आपको सीटों की जानकारी और कौन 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 से आईटीआई में कौन कौन से व्यवसाय, कौन कौन से ट्रेड हैं, ये सारी जानकारियाँ भी आपको मिल जाएंगी। सारी जानकारियाँ देने में बहुत समय लग जाएगा, इसलिए हम आपको एक एक करके नहीं बताएंगे। आप इनके लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिए विवरणिका। और डाउनलोड करने के बाद अपने नज़दीकी जितने भी आईटीआई हैं, जितने भी संस्थाएं हैं, सभी संस्थाओं का आप देख लीजिए एक एक करके और वहाँ पर कौन कौन से ट्रेड हैं, अपने पसंदीदा ट्रेड में आप वहाँ पर जा करके ऑनलाइन फॉर्म भर लीजिएगा और एडमिशन के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको हम बताना चाहेंगे प्रवेश के लिए निर्धारित आयु सीमा क्या है। तो व्यवसाय ड्राइवर कम मैकेनिक के लिए प्रवेश के लिए आपके पास आयु जो है एक अगस्त 2019 को न्यूनतम 18 वर्ष होना जरूरी है। हमने पहले बताया कि ड्राइवर कम मैकेनिक के लिए आपके पास जो है न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष होना चाहिए। शेष सभी व्यवसायों में आपको प्रवेश के लिए न्यूनतम 14 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए। कम से कम आपका आयु जो है 14 वर्ष आपकी आयु होना जरूरी है इन सभी व्यवसायों में प्रवेश के लिए। उच्चतम आयु सीमा का यहाँ पर कोई बंधन नहीं है। आप जो है कभी भी यहाँ पर आकर के आईटीआई कर सकते हैं और अपने कौशल और अपने ज्ञान को बढ़ा करके आप जो है अच्छा रोजगार यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। प्रवेश के समय आपको यहाँ पर निर्धारित शुल्क जमा करना होगा, जो यहाँ पर इस प्रकार से हैं। केवल सामान्य एवं पेशा वर्ग के पुरुष आवेदकों के लिए छः माह एवं एक वर्षीय व्यवसायों में प्रवेश के लिए आपको एक हज़ार रुपये और दो वर्षीय व्यवसायों में प्रवेश के लिए दो हज़ार रुपये यहाँ पर प्रवेश के समय आपको जमा करना होगा। प्रशिक्षणार्थी अगर आप चाहें तो सुविधा के अनुसार अपना पर प्रथम वर्ष के प्रवेश के समय एक हज़ार रुपये और द्वितीय वर्ष के प्रवेश के समय भी एक हज़ार रुपये जमा कर सकते हैं। यहाँ पर आपको विशेष बताना चाहेंगे कि अनुसूचित जाति और जनजाति के आवेदकों को शिक्षण शुल्क में छूट दी गई है, बिल्कुल तरह से मुफ्त है उन लोगों के लिए, कोई भी यहाँ पर शिक्षण शुल्क देना नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ में यहाँ पर विशेष छूट सभी वर्गों की महिलाओं के लिए है। सभी वर्ग की महिला आवेदकों के यहाँ पर प्रशिक्षण शुल्क में बिल्कुल छूट दिया गया है, उन्हें कोई भी प्रशिक्षण शुल्क यहाँ पर देना नहीं पड़ेगा।
साथ ही साथ इस विवरणिका में आपको राज्य में एनसीवीटी से संबद्धता प्राप्त निजी आईटीआई की सूची भी मिल जाएगी, जहां पर अगर आप इच्छुक हैं अगर प्रवेश लेने के तो वहां पर भी आप प्रवेश ले सकते हैं, जो यहां पर आपको विवरणिका में प्राप्त हो जाएगी। ये तो थी दोस्तों सत्रह अगस्त 2019 में विभिन्न छत्तीसगढ़ के शासकीय आईटीआई में प्रवेश के संबंध में जानकारी, और उम्मीद करेंगे कि आपको ये जानकारियाँ पसंद आई होगी। अगर आप ऑनलाइन आवेदन के संबंध में कोई जानकारी चाहते हैं या फिर ऑनलाइन आवेदन कैसे करें ये जानना चाहते हैं तो बिल्कुल कमेंट कीजिएगा, हम आपको आपको एक स्पेशल वीडियो बना करके देंगे ताकि आप ऑनलाइन आवेदन अपने मोबाइल से घर बैठे कर सकें। अगर इसके अलावा भी आपको अगर कोई अन्य समस्या या कोई परेशानी होती है तो ज़रूर हमें कमेंट कीजिएगा, आपकी इसकी सहायता करने में हमें खुशी होगी। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।